इक्कीस दिसंबर दो हज़ार अठारह को एक ऐसी फिल्म आई जिसने इंडियन सिनेमा को बदल के रख दिया। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सोच रहे हो, उस फिल्म का नाम है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, KGF chapter one. इस फिल्म ने रॉकिंग स्टार यश को रातों रात इंडियन सिनेमा का मॉन्स्टर बना दिया। तो आज रॉकिंग स्टार यश यानी कि मॉन्स्टर का है हैप्पी बर्थडे। तो wish you very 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 happy birthday rocking star Yash. आप ऐसे ही कमाल का कंटेंट बनाते रहो और ऐसे ही हम आपके कमाल के फैन बने रहेंगे। तो आज रॉकिंग स्टार यश का बर्थडे है और हमारी तरफ से आपके लिए एक धमाकेदार लेवल वाला वीडियो ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता ना। तो आज का रिएक्शन वीडियो होने वाला है KGF chapter one के क्लाइमेक्स सीन पर, जिसको आज हम सब मिलकर करेंगे एंजॉय। तो चैनल को फटाफट से कर दो सब्सक्राइब और इस वीडियो को एंड तक देखना ना भूले, क्योंकि इस वीडियो के एंड में हम बात करने वाले हैं KGF chapter one के क्लाइमेक्स सीन पर डिटेल में। तो फटाफट से करते हैं रिएक्शन को स्टार्ट।
यहाँ शॉर्ट सर्किट की वजह से पूरे नाराची की बिजली चली गई है।
सफेद लाइन के पास भी गार्ड्स बढ़ा दिए हैं।
जल्दी छोटे सरकार के कमरे की तरफ जाओ।
जबरदस्त मजा आएगा,
छोटे सरकार के कमरे के बाहर गार्ड्स तैनात किए हैं।
हम सब लोग यहाँ से लेकर काली पूजा तक उनको एस्कॉर्ट कर रहे हैं। ओवर।
कहाँ गया वो? भाग गया क्या? भाग गया क्या?
पूजा वाली जगह पर वॉकी के सिग्नल कट जाते हैं, लोग ज्यादा है, सावधान रहना होगा। छोटे सरकार के आसपास परिंदा भी पर ना मार पाए। जाओ।
Tell me one thing sir, अगर रॉकी गरुड़ा को नहीं मारता तो लोगों की क्या हालत होती?
<laughs> वो है ना हमारी माँ, जय काली।
मजा आने वाला है। ओए होए होए,
जात्रा में, जात्रा में मारेगा वो, जात्रा में मारेगा। हाँ।
भयंकर।
शॉर्ट सर्किट सफेद लाइन के पास हुआ है सर। किसी ने कॉपर के तार को पत्थर से बांधकर बिजली के तारों पर फेंका है, जिससे नाराची का पावर डाउन हो गया है सर।
ओहो,
बिजली जाने के दस सेकंड के अंदर जीप और टॉर्च की लाइट्स ऑन कर दी थी। उन दस सेकंड में हमारी नजर से बचकर किसी का सफेद लाइन को पार करके जाना नामुमकिन है सर। पूरे नाराची में सिर्फ एक ही टनल है जो सीधा महल तक जाता है।
ओए होए होए, जबरदस्त पर्सनैलिटी, ओए होए जबरदस्त।
जिसने भी शॉर्ट सर्किट किया भी तो उसको टनल से महल तक आने में बहुत समय लगेगा सर। लेकिन जब आपने सबको अलर्ट किया तो छोटे सरकार के कमरे के बाहर गार्ड खड़े किए और पूजा तक वो कड़ी सुरक्षा के साथ गए हैं।
तो फिर वो गया कहाँ होगा?
जबरदस्त, ओए होए होए।
जैसे ही बिजली चली गई, यहाँ के भी सारे गार्ड छोटे सरकार के कमरे के बाहर पहुंच गए थे। आप फिक्र मत कीजिए सर, जब तक छोटे सरकार पूजा करके लौटेंगे हम पूरे महल की छानबीन करवा लेंगे। उन तीनों कैदियों को सामने लेकर आओ।
ओए होए होए,
शॉर्ट सर्किट करके बिजली बंद करने का मकसद उसका महल में घुसना नहीं था, यहाँ आने का था। रमन्ना वो यहीं पर है। रमन्ना, सिग्नल नहीं मिल रहे, सब लोग पूजा की तरफ जाओ।
जी सर,
जल्दी पहुंचो और सबको बुला लो।
ओ
रमन्ना, रमन्ना, वो यही है,
क्या,
वो यहीं पर है। रमन्ना, रमन्ना।
ओ हो हो, पावरफुल शॉट,
साहब, वो जो तीन कैदी काल कोठरी में बंद थे, उनमें से उनमें से एक वहीं मरा पड़ा है।
वो वो भाई साहब गजब, पावरफुल शॉट, फाड़ डाला, वो गजब।
ए शांति, शांति, तू इधर रुक, संभाल अपने बिटवा के, ज्यादा ही हवा में उड़ रहा है।
आ, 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 माँ माँ छोड़ना।
सबको साथ लेके मारा मारी करने निकला था, खुद तो बिगड़ा है, हमारे बच्चों को भी बिगाड़ रहा है।
नहीं माँ, वो रोज स्कूल में तंग करता था माँ, इसीलिए उसको मारने गया था माँ।
क्या टोली बनाकर मारने गया था? अकेले जा।
हरे राम।
ओ हो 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 हो, क्या शॉट है यार।
हाँ कुलकर्णी, उसने मार दिया सर।
क्या कहा? फिर, फिर से कहो।
गरुड़ा को मार दिया सर।
ओए होए होए होए, क्या लुक दिया यार।
सबको खबर लग गई कि गरुड़ा मारा गया। सूर्यवर्धन ने चेतावनी दी थी कि गिद्ध इंतजार में है।
हिंदुस्तान से खबर है।
अगर कुछ लोग केजीएफ को मिटाने पर तुले हुए थे,
मैडम, केजीएफ में जीएफ में
भाई गरुड़ा मर गया।
तो और कुछ उसे हथियाने में।
भैया, जब तक गरुड़ा जिंदा है मैं इस गद्दी के बारे में सोचूंगा भी नहीं। मेरे भैया ने कहा था कि मुझे राजनीति नहीं आती।
लेकिन लोगों को यह खबर नहीं थी कि किसी और के कदम वहां पड़ चुके थे।
ओए होए होए,
Powerful people come from powerful places.
ultimate.
Andrews ने जब उसे लॉलीपॉप की तरह बंबई देने का लालच दिया, रॉकी के लिए वो समंदर तालाब से भी छोटा हो गया। जिस समंदर की तलाश रॉकी को थी वो बंबई में नहीं था। गरुड़ा को देखने के बाद उसे समझ में आ गया कि here is a man who comes from that powerful place. इसलिए मौका मिलने पर भी उसने उसे तुरंत नहीं मारा, छोड़ दिया। केजीएफ को हासिल करने के लिए उसे एक सेना की जरूरत थी। रॉकी ने गरुड़ा को सबके सामने मारकर वहां लोगों के मन में डर को मार दिया था। अब वो सब उसकी सेना बन गए थे।
अरे देख क्या रहे हो, मारो उसे।
चार सौ गार्ड्स बंदूक हाथ में लेकर वानरम के कहने पर मारने को तैयार थे, तो बीस हजार लोग जिनको हिम्मत आ चुकी थी रॉकी के इशारे पर मरने को भी तैयार थे।
अगर तुम में हिम्मत हो कि हजार लोग तुम्हारे पीछे खड़े हों तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे। अगर हजार लोगों ने हिम्मत जुटा ली कि तुम उनके सामने खड़े हो तो पूरी दुनिया जीत जाओगे। जा, अकेले जा।
ये अभी पहला चैप्टर था, असली कहानी
I am enforcing the army and signing a death warrant of the biggest criminal in India.
India, मजा आ गया।
शुरू होगी।
ओह दोस्तों, इससे जबरदस्त और पावरफुल क्लाइमेक्स तो हो ही नहीं सकता। मतलब कितना जबरदस्त लेवल का बनाया है, मतलब इसको एक सिंगल वर्ड में तो डिस्क्राइब करना तो नामुमकिन है। जबरदस्त तरीके का क्लाइमैक्स सीन, इस क्लाइमैक्स सीन को देख के तो गूज़बम्प रोंगटे खड़े हो गए। चार सौ चालीस वोल्ट का करंट का झटका नहीं है, आठ सौ अस्सी वोल्ट का करंट का झटका है। जबरदस्त लेवल का क्लाइमेक्स यार। इस क्लाइमैक्स सीन को देखने के बाद में एक बात तो समझ में आ गई है कि जब ये फिल्म आई थी ना तीन साल पहले, तो ये फिल्म राज करने आई थी। इस फिल्म के बारे में किसी ने सोचा नहीं था कि फिल्म इतनी जबरदस्त लेवल की सक्सेस मिलेगी यार, जिसका बजट सौ करोड़ से कम है, जिसका कलेक्शन तीन सौ करोड़ के पार। ओए होए होए, क्या तो जबरदस्त लेवल वाली फिल्म यार, मजा आ गया। आज इस फिल्म को तीन साल हो चुके हैं और फिर भी स्टिल हम इस फिल्म को इतना जबरदस्त लेवल का एंजॉय कर रहे हैं। ये तो यार रॉकिंग स्टार यश की ही कंटेंट की खूबसूरती हो सकती है, जो कि बहुत ही जबरदस्त लेवल वाली फिल्म यार। क्लाइमैक्स सीन देख लो यार, इतना पावरफुल, जबरदस्त, अल्टीमेट का चकाचौंध करके रख दिया इस पावरफुल क्लाइमैक्स सीन ने, तो मजा आ गया। क्लाइमैक्स सीन के अंदर जो गूज़बम्प आते हैं ना, वो तो नेक्स्ट लेवल के यार। सोचो हीरो का जो मतलब अटायर है, जो हीरो का जो स्वैग है, वो सब कुछ जबरदस्त है यार। क्लाइमैक्स सीन तो इतना पावरफुल हो कि मतलब kgf chapter one के क्लाइमैक्स सीन का जैसा हो यार, मतलब मजा आ गया। मतलब वर्ड्स नहीं इस क्लाइमैक्स सीन को डिस्क्राइब करने के लिए यार, इतना पावरफुल लेवल का क्लाइमैक्स सीन, मजा आ गया। क्लाइमैक्स सीन को देखकर गूज़बम्प है, क्या तो क्वालिटी लेवल का क्लाइमैक्स है यार, मजा आ गया यार, जबरदस्त। दोस्तों आज है रॉकिंग स्टार यश का हैप्पी बर्थडे। एक बार फिर से हम उनको विश करते हैं क्योंकि वो बहुत ही जबरदस्त लेवल वाले हमारे आइकन स्टार है, जबरदस्त लेवल के हमारे रॉकिंग स्टार है। क्या तो जबरदस्त लेवल वाली फिल्म बनाई है, किसी ने सोचा नहीं था कि यार ये फिल्म आएगी ना तो जीरो को ऐसा उड़ा के निकलेगी, तो किसी ने सोचा नहीं था। एस आर के की जो जीरो आई थी ना, उसको तो ऐसा फड़फड़ा के रख दिया था। ऐसे बहुत से क्लाइमैक्स सीन कम बनते हैं जिसमें एक भी डायलॉग ना हो हीरो का, और ऊपर से सुपर्बली इतना तरीके से बनाया हुआ, ऐसी तो डायरेक्शन की खूबसूरती हो सकती है यार। जो विलन को जिस तरीके से मारा है ना, तलवार ली, एक ही झटके में कहानी खत्म। मतलब यार केजीएफ में जो रॉकिंग स्टार यश की तलवार है ना, उसने तो कड़ी टक्कर दी है बाहुबली में अमरेंद्र बाहुबली के टक, तलवार की टक्कर को यार जबरदस्त लेवल की यार। जो सीन था ना यार, जो पानी में से निकलकर बाहर आना, उसके बाद में जो नगाड़े बज रहे हो, दूसरी तरफ लोगों का एक्साइटमेंट लेवल इतना जबरदस्त का हो रखा कि यार मरा मरा मरा, अब तो मरा, फाइनली एक धाड़ में खत्म, कोई डायलॉग नहीं, कुछ भी नहीं। इतने पावरफुल विलन को, इतने भयंकर लेवल के विलन को एक ही झटके में, तो सोच रहे हो कि मतलब यार यश का जो है ना स्वैग वो भयंकर लेवल का है। सोचो KGF chapter one जिसमें वो बोलता है कि यार कहानी तो अभी शुरू होगी, तो केजीएफ चैप्टर में क्या क्या देखने को मिलेगा। चौदह अप्रैल वो डेट है जिस दिन बहुत भयंकर लेवल वाला धमाका होने वाला है। अभी टेंटेटिव रिलीज डेट है चौदह अप्रैल, जिसका हम तो बखूबी भयंकर लेवल का वेट कर रहे हैं। हमारा एक्साइटमेंट लेवल बहुत जबरदस्त हो रखा है इस फिल्म को लेकर, क्योंकि ये जो फिल्म है ना ये बहुत जबरदस्त है लेवल की होने वाली है। इतना वेट तो हमने उस टाइम नहीं किया था जब हमको पता चला कि बाहुबली में कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, उस जवाब का इतना वेट नहीं करा जितना KGF chapter two का वेट करे, जो कि चौदह अप्रैल को आने वाली है। भयंकर लेवल की फिल्म होने वाली है। आप क्लाइमेक्स सीन देखो यार, आपकी मतलब आंखों की जो पलकें हैं ना वो झुकेंगी नहीं, नजर हटेगी नहीं, दुर्घटना घटेगी नहीं। और यार क्या लेवल का क्लाइमेक्स सीन, मजा आ गया देख के यार। क्लाइमेक्स में लास्ट में अधीरा का एक छोटा सा ग्लिम्स देखने को मिलता है, जिससे ये पता चलता है कि अधीरा का जो कैरेक्टर है वो बहुत ही जबरदस्त लेवल का होने वाला है। यश का अपनी माँ के साथ वो इमोशनल एंगल जो उसको सीख मिलती है उसकी माँ के साथ, वो भी देखने को मिलता है। वो जो गरुड़ा के जो स्टैचू से लेकर उसके बाद गरुड़ा को अकेले में मारने से कहीं बेटर है कि सबके सामने जाके मारूंगा यार, वो वाला एटीट्यूड यार। मतलब पावरफुल पीपल जो है ना वो मतलब पावरफुल प्लेसेस बना के रख देते यार, जबरदस्त लेवल का यार। पिछले साल इक्कीस में जब आठ जनवरी को यश का बर्थडे था ना, टीजर आया था KGF chapter two का यार, जो कि भयंकर लेवल का टीजर। आपकी टीजर अभी तक अगर आपने नहीं देखा है ना, मेरे को नहीं लगता कि अभी तक किस कोई ऐसा बंदा होगा जिसने ये टीजर नहीं देखा। दो सौ तीस मिलियन प्लस व्यूज क्रॉस कर चुका है यूट्यूब पर, अपने आप में रिकॉर्ड है, हिस्ट्री यार। इतना जबरदस्त लेवल का टीजर यार। अब तो हम वेट कर रहे हैं कि कोई टीजर आए, कोई जबरदस्त लेवल वाला एक और टीजर निकाल दो, ग्लिम्स निकाल दो। पर आज मेकर्स ने यार एक पोस्टर डाला, कोई बात नहीं, पोस्टर बहुत जबरदस्त लेवल का है, पर हम लोगों ने आपके लिए एक जबरदस्त लेवल वाला वीडियो बना दिया ना, धमाकेदार लेवल वाला यार। फटाफट से लाइक कर दो वीडियो को और कमेंट करके हमें बताओ कि आप सेकंड वाली चैप्टर के लिए कितने ज्यादा एक्साइटमेंट में भरे हो। फटाफट से कमेंट करके बताओ और हमें ये भी बताओ कि आज का आपको रिएक्शन वीडियो कैसा लगा।
फटाफट से कमेंट करो, इतनी देरी नहीं करनी। और चैनल पर पहली बार आए हो ना, फटाफट से करो भाई के चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब। प्रशांत नील के डायरेक्शन की बात करी जाए तो उनके डायरेक्शन की तो क्या ही बात करनी, इनके डायरेक्शन की तो खूबसूरती हमें ये देखने को मिलती है यार। इतना भयंकर लेवल का बड़ा भयंकर पावरफुल विलन, उसको एक ही झटके के अंदर खत्म कर दिया और ऐसा लगने भी नहीं दिया कि यार ऐसा टुच्चा शॉट है, नॉर्मल शॉट है। नहीं नहीं नहीं, बहुत पावरफुल लेवल का शॉट है। जो दिमाग लगाया ना प्रशांत नील ने अपने डायरेक्शन में और जो राइटिंग करी इस फिल्म की यार, बहुत ही जबरदस्त है यार। भयंकर लेवल का डायरेक्शन हमें देखने को मिला। बैकग्राउंड म्यूजिक के बिना तो क्लाइमैक्स इतना जबरदस्त हो ही नहीं सकता। रवि बसरूर का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है ना इस क्लाइमैक्स सीन के अंदर भयंकर लेवल का यार। गाने जो सारे के सारे हमारी प्लेलिस्ट में बने हुए हैं, जब भी गाड़ी चलती है तो सबसे पहले केजीएफ का गाना चलता है। जबरदस्त लेवल के गाने, जबरदस्त लेवल का बीजीएम, सिनेमेटोग्राफी लेवल देख लो आप, एडिटिंग देख लो आप, वीएफएक्स देख लो, सब कुछ टॉप ऑफ है यार। मतलब ऊपर लेवल पे पहुंच गई है फिल्म यार। तीन साल हो गए हैं, अभी तक लोगों के जो दिलों में खुमार भरा हुआ है ना वो खत्म नहीं हुआ। ऐसी बहुत सी कम फिल्म आई है जो इंडियन हिस्ट्री में, इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में जो इतना जबरदस्त लेवल का इम्पैक्ट क्रिएट करें ऑडियंस के दिमागों पर यार, जो इतना जबरदस्त। उस टाइम एक जीरो भी आई थी एस आर के की, उसको तो ऐसा रोंद के रख दिया कि किसी ने सोची भी नहीं होगी। लाइफ में कॉन्फिडेंस होना बहुत जरूरी है, पर इतना भी कॉन्फिडेंस होना कोई <laughs> जरूरी नहीं है। यूट्यूब जो होता है ना वो लाइफ चेंज करके रख देता है, धोनी जो है ना वो गेम चेंज करता है, टिकटॉक जो होता है ना वो जेंडर चेंज करके रख देता है, और हमारे मॉन्स्टर रॉकी भाई यश करते हैं हमारा मूड चेंज और जबरदस्त लेवल वाला स्वैग चेंज। क्या तो जबरदस्त लेवल की पर्सनैलिटी देखो, लुक देखो यार, दाढ़ी वाला जो लुक है ना भयंकर लेवल का निकल कर आया यार। जो उनकी जो आंखों के साथ एक्सप्रेशन है ना वो बहुत ही जबरदस्त लेवल के यार, मजा आ गया उस इस पूरी फिल्म को कितनी बार भी देख लो आप एंटरटेन ही होगे, कभी भी आप इस फिल्म को लेकर बोर नहीं होगे। क्या तो स्टोरी है इस फिल्म की यार, जो गैंगस्टर लेवल की स्टोरी बनाई है KGF chapter one यार, इतनी पावरफुल फिल्म यार, मजा आ गया। KGF chapter two का इतना हम भयंकर लेवल से वेट कर रहे हैं चौदह अप्रैल को हमारी तरफ से तो और भाई साहब आपके लिए भयंकर लेवल का सब्सक्राइब मिल सब मतलब यार मतलब सरप्राइज मिलेगा यार, मतलब वर्ड्स नहीं आ रहे यार, इतना एक्साइटमेंट लेवल में यार, मतलब वर्ड्स इधर उधर हो गए यार। खैर कोई बात नहीं, चौदह अप्रैल को हमारी तरफ से आपको एक भयंकर लेवल का सरप्राइज मिलेगा, तो सब्सक्राइब करो ना चैनल को फटाफट से। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Stay tuned, stay happy and stay safe. Bye bye.